बीजेपी की लिस्ट में लखनऊ की सीटों का इंतजार तो हो ही रहा था, लेकिन एक और महत्वपूर्ण सीट थी उन्नाव की भगवंत नगर सीट, उसका भी इंतजार हो रहा था क्योंकि वहां से वर्तमान में जो विधानसभा अध्यक्ष हैं हृदय नारायण दीक्षित, वो विधायक 2017 में चुने गए थे। और जब कल देर रात लिस्ट जारी हुई तो भगवंत नगर से इस बार आशुतोष शुक्ला को बीजेपी ने अपना उम्मीदवार बनाया है, विधानसभा अध्यक्ष हृदय नारायण दीक्षित को उम्मीदवार नहीं बनाया। आखिर क्या वजह रही, क्या कुछ बात हुई है, इस पर हमारे साथ बात करने के लिए विधानसभा अध्यक्ष हृदय नारायण दीक्षित जी हैं। सर, लिस्ट का इंतजार हो रहा था, पहले जब लिस्ट जारी हुई तब भगवंत नगर का नाम नहीं आया, लोग चर्चा कर रहे थे कि शायद टिकट मिलेगा या नहीं मिलेगा या परिवार में ही किसी को मिलेगा, पर कल जब नाम आया तो एक नया कैंडिडेट है वहां पर।
जहाँ तक मेरा प्रश्न है, हमारी पार्टी में कुछ समय से परिपाटी है और ये अच्छी परिपाटी है कि 75 वर्ष जिस कार्यकर्ता के पूरे हो जाते हैं उसे फिर चुनाव लड़ने की अनुमति नहीं मिलती, उसे और संगठन के काम बताए जाते हैं जो उपयोगी हों पार्टी के लिए, देश के लिए। मेरी उम्र 75 वर्ष हो गई थी दो महीना पहले, और दो महीना पहले मैं माननीय अमित शाह जी से कार्यालय में मिला था। काफ़ी देर तक गपशप हुई, हमने उनको बताया कि हमारी उम्र 75 पार कर गई है, तो मुझे क्या करना है, किस दृष्टि से काम करना है, चुनाव लड़ने के अलावा संगठन का काम, दौरा करने का काम, जो भी काम मेरे लायक हो वैसा सोच लेना। ये बात वहाँ पर पहले ही करीब ढाई महीना पहले, तीन महीना पहले हो गई थी। तो स्वाभाविक ही हमको चुनाव नहीं लड़ना था और यह निर्णय बहुत पहले का है। अब हम इसको पहले से बताते फिरें कि हम चुनाव नहीं लड़ना लड़ना, लेकिन हमने अपने भगवंत नगर क्षेत्र के तमाम जो मित्र हैं उनको बता दिया था कि उम्र के कारण और पार्टी का जो सिद्धांत है, नीति है, उसके एक अनुशासित कार्यकर्ता होने के कारण मैं इस बार चुनाव में नहीं हूँ।
इस बात, इस बात की भी चर्चा थी कि आप अपने परिवार में अपने बेटे के लिए वहाँ टिकट मांग रहे हैं, लेकिन वो भी नहीं मिला।
नहीं, ऐसे ये कहना गलत है। आ, सभी कार्यकर्ता उनके परिवार भी होता है और परिवार के सदस्य स्वयं में अगर वह वयस्क हों तो टिकट मांगते हैं, नहीं मांगते हैं, काम करते हैं। और ये बात सही है कि मेरे परिवार के एक सदस्य द्वारा टिकट की प्रार्थना की गई थी, पर हम टिकट मांग रहे थे उसके लिए ये कहना गलत है।
तो फिर क्या क्या क्राइटेरिया, क्योंकि तमाम जगहों पर हमने देखा है कहीं पर बेटों को टिकट दिया जा रहा है, पर आपके परिवार से अगर किसी ने अप्लाई भी किया था उस पर पार्टी ने फिर गौर क्यों नहीं किया?
मुझे लगता है गौर किया, ठीक से किया, जो उपयुक्त प्रत्याशी थे उन्हीं की घोषणा की।
जिस तरीके से वहाँ कैंडिडेट बनाए आशुतोष शुक्ला, अब आप भी जाएंगे उनके प्रचार में?
बिल्कुल जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे। और कल से लेकर आज तक मुझसे मेरे भगवंत नगर क्षेत्र के लगभग चार पाँच सौ लोगों ने भेंट की है। कुछ परसों से ही आना जाना उनका बढ़ा था, तो हमसे भेंट की है। और मैं उस क्षेत्र में जाऊंगा, वहाँ हमारा प्रभाव है। जहाँ का मैं रहने वाला हूँ मूल, वो पूर्वा विधानसभा क्षेत्र है, वहाँ श्री अनिल सिंह जी लड़ रहे हैं। वहाँ मैं अपने पूरे परिवार के साथ जुटा हुआ हूँ। हमारा परिवार उनके साथ, छोटा बेटा ब्लॉक प्रमुख है, वो जुटा हुआ है। तो कोई भी सीट जहाँ हम मुझे आ, मेरी आवश्यकता होगी, मैं वहाँ जाऊँगा। और जिस तरह की अपेक्षा होगी कि दौरा करना है, जुलूस निकालना है, मैं भगवान नगर भी जाऊँगा, सभी सीट पर जाऊँगा।
सर, कई बार ऐसा होता है अगर आप टिकट की उम्मीद करें ना मिले तो निराशा हाथ लगती, कोई निराशा तो नहीं है?
हमसे ज़्यादा आशावान तो कोई होगा नहीं, क्योंकि कोई निराश आदमी लिख नहीं सकता। क्रिएशन का काम जो उल्लास में है, जो भीतर से जिसके वैचारिक मटेरियल है उफना रहा है, तो वही कर सकता है। मैं निराश इसलिए नहीं हूँ, आपने बहुत सुंदर सवाल पूछा है कि मैं भारतीय जनसंघ के कार्यकर्ता के रूप में मैंने काम शुरू किया था, और ये बात है सन सड़सठ अड़सठ की। और सड़सठ, और मैं जिस परिवार का हूँ वहाँ पर कोई सामान्य साधन भी नहीं थे, साइकिल नहीं थी, रहने की व्यवस्था नहीं थी। वहाँ से पार्टी के साथ काम करते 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 उठते उठते मैं विधानसभा अध्यक्ष बना, कई बार एमएलए बना, विधान परिषद में गया, पार्टी ने मुझे सम्मान दिया, राष्ट्रीय कार्य समिति का सदस्य बनाया, कई बार प्रदेश का उपाध्यक्ष बनाया, बीस साल तक लगभग मुख्य प्रवक्ता बनाया। तो मेरा जो भी यश नहीं, कोई ऐसा नहीं लगता, निराशा का तो कोई प्रश्न नहीं। ये जब हमको पहले से ही हम लोगों ने तय कर लिया था कि नहीं लड़ना है तो निराशा कहेगी।
एक सवाल ये है कि क्या हम आपको फिर से सक्रिय भूमिका में पार्टी में, संगठन में देखेंगे? क्योंकि जब आप विधानसभा अध्यक्ष बने, फिर एक संवैधानिक पद था, आपने पार्टी छोड़ी, फिर आप दोबारा ज्वाइन करेंगे और फिर से सक्रिय संगठन में दिखेंगे?
बिल्कुल, मैं जब से चुनाव घोषणा हुई है मैं संगठन में सक्रिय हूँ और अपने उन्नाव जनपद की प्रत्येक सीट पर जहाँ व्यक्तिगत अभी हमारे समर्थक हैं जो बहुत मानते हैं, वो पूछते हैं, मैंने सबको सक्रिय कर दिया है। और ये चुनाव, इसमें तो मैं दौरे पर रहूँगा ही हर हालत में। चुनाव के बाद भी मैं संगठन का काम जो मुझे अच्छा लगता रहा है वो मैं करूँगा, और पार्टी जहाँ जैसा उपयोग करना चाहेगी करेगी, मैं तैयार हूँ।
एक चर्चा ये भी है सत्ता गलियारों में कि जल्द हृदय नारायण दीक्षित जी किसी प्रदेश में राज्यपाल बनकर भी जाएंगे, ऐसी कोई बात हुई? आला कमान ने कुछ आपको निर्देश दिया है?
नहीं, हमारे यहाँ ये परिपाटी नहीं है कि वरिष्ठ नेतृत्व किसी कार्यकर्ता को ये बताए कि आपको ये बनाने जा रहे हैं, ये बनाने जा रहे हैं। बैठकें होती हैं, उन बैठकों में जो चीज़ें निकल के आती है कि ये उपयुक्त होगा, सर्वानुमति से उसे सूचित किया जाता है।
मुझसे ना तो कोई राष्ट्रीय राज्यपाल के पद के लिए कोई बात हुई है और होनी भी नहीं चाहिए। वार्तालाप तो अपने ढंग से जो नेतृत्व तय करेगा वो होगा, तो कहीं कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन आप इस तरह का प्रसंग उठा रहे हैं तो दिल के बहलाने को ये ख्याल अच्छा है।
आखिरी सवाल, आप विधानसभा अध्यक्ष रहे, तमाम सारे लोग मंत्री रहे, स्वामी प्रसाद मौर्य बीजेपी छोड़ के गए और आज उनका जब टिकट डिक्लेयर हुआ है तो वो पडरौना की बजाय फाजिल नगर से लड़ रहे हैं, तो क्या बीजेपी का ये प्रेशर है कि वो अपनी सीट छोड़कर दूसरी सीट पर जा रहे हैं?
ये तो स्पष्ट दिखाई पड़ रहा है। पहले जिस उल्लास के साथ श्री मौर्य जी, स्वामी प्रसाद जी और अन्य लोग गए थे और इस तरह गए थे कि सब कुछ बड़ा सरल होगा, तो अब तो चुनाव टेढ़ा हो गया है और मुझे नहीं लगता कि ये लोग जीत पाएंगे।
और akhilesh yadav के खिलाफ SP सिंह बघेल को बीजेपी ने सडन अचानक उतार दिया, एकदम सरप्राइज कर दिया।
नहीं, सरप्राइज क्या, कोई श्री अखिलेश जी अपने दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और उन्होंने एक विशेष क्षेत्र चुना था जो उनके प्रभाव वाला क्षेत्र है। तो आज की तारीख में हमारे केंद्रीय नेतृत्व के प्रयास और कार्यकर्ताओं की मेहनत के कारण आज स्थिति ऐसी है कि प्रदेश की कोई भी सीट ऐसी नहीं है जहां पर भारतीय जनता पार्टी की सघन उपस्थिति न हो। अखिलेश जी के प्रत्याशिता के बारे में लोग ये सोच रहे थे कि वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी क्या करेगी, तो भारतीय जनता पार्टी ने एक ऐसा उम्मीदवार खड़ा किया है जो जीत सकता है।
कांग्रेस ने ना akhilesh yadav के खिलाफ ना शिवपाल यादव के खिलाफ कोई कैंडिडेट उतारा है।
अब ये तो उनकी अपनी नीति है कांग्रेस की। मुझे ऐसा लगता है कि उनके पास उम्मीदवारों की कमी है। मैं शब्द प्रयोग कर रहा हूँ कि मुझे ऐसा लगता है। तो अनेक जगहों पर अभी उम्मीदवार है उनके पास नहीं मिल रहे हैं, तो उन्होंने सोचा होगा कि इन दो के खिलाफ ना खड़ा करके कम से कम दो ही से बच जाएं खड़े करने से। कांग्रेस की स्थिति उत्तर प्रदेश में बहुत कमज़ोर है, उम्मीदवार है नहीं।
तो ये आपने सुना क्या कहना है विधानसभा अध्यक्ष हृदय नारायण दीक्षित का। साफ तौर पर कह रहे हैं कि दो महीना पहले उन्होंने खुद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को अवगत कराया था कि उनकी उम्र 75 पहुंच गई है और ऐसे में उनको क्या निर्देश है, इसीलिए पार्टी ने ये तय किया कि वो इस बार चुनाव नहीं लड़ेंगे। साफ तौर पर यह भी कह रहे हैं कि चाहे स्वामी प्रसाद मौर्य की सीट बदली हो, चाहे akhilesh yadav के खिलाफ बीजेपी ने जो SP सिंह बघेल को चुनाव में उतारा है, इससे साफ पता चलता है कि बीजेपी का किस तरीके से सभी क्षेत्रों में प्रभाव है और इसीलिए कई जगहों पर दूसरे लोग सीटें बदल रहे हैं। हालांकि राज्यपाल बनाए जाने के सवाल पर साफ तौर पर कह रहे हैं कि मन को बहलाने के लिए ये ख्याल अच्छा है, लेकिन अभी तक इस तरह की कोई भी चर्चा नहीं हुई है। कैमरा मेहदी हसन के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।